क्या आप चाहते हैं कि आप जो काम भी सोचें आपका वही काम बनने लग जाए? हर कोई चाहता है कि लोग उससे प्रभावित रहें, संसार में आपका मान सम्मान हो, संसार में एक अलग रुतबा हो, एक अलग पहचान हो। ये संभव हो सकता है, लेकिन उसके लिए कुछ प्रयत्न करना पड़ता है। आज का जो एपिसोड है कोई एस्ट्रोलॉजी विषय मैं आपके लिए नहीं लेकर आया हूं। हालांकि इस विषय पर ज्योतिष भी अपना पूरा प्रभुत्व रखता है और एस्ट्रोलॉजी में भी इसके बारे में बहुत जिक्र मिलता है। आज मैं आपको बताने वाला हूं किस तरह से आप इस संसार को जीतने की काबिलियत अपने अंदर बढ़ा सकते हैं। आज मैं आपको बताऊंगा कि क्या वह काम है जो करने से संसार, ये लोग हो सकता है तुम्हारी पूजा करने लगे। इतना प्रभाव मनुष्य का बढ़ जाता है। आज का जो एपिसोड है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज मैं आपके लिए कुछ ऐसा लेकर आया हूं जो शायद पहले आपने कभी भी ना सुना हो। नमस्कार, मैं Pandit Nitin Shastri आप सभी भक्तों का आज के एपिसोड पर हार्दिक स्वागत करता हूं। उम्मीद है आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और माता रानी की कृपा आप सभी के ऊपर बनी रहे। एपिसोड का टीजर आपने देख लिया है कि लोग तुम्हारी पूजा करने लगेंगे। ये है आज का विषय। कौन सी वह शक्ति है जो अगर आपके अंदर आ गई तो ये लोग आपकी पूजा करने लगेंगे। आज मैं आपको विस्तार से बताने वाला हूं। अगर आप वाकई में अपना जीवन बदलना चाहते हैं, अगर आप इस अपने जीवन को वास्तव में सार्थक करना चाहते हैं, तो आज का यह एपिसोड आपको पूरा देखना चाहिए, क्योंकि हम आपके लिए जो टॉपिक, जो विषय लेकर आते हैं वो बड़ी मेहनत से और बड़े लगन से, परिश्रम से आपके लिए एपिसोड लेकर आते हैं। आज मैं आपको बताने वाला हूं एक ऐसी शक्ति के बारे में जो अगर आप अपने अंदर जागृत कर लेते हैं तो संसार की बड़ी से बड़ी चीज भी आपको हरा नहीं सकती। ये विश्वास है, ये बहुत बड़ा आपको लाभ है।
तो मैं समस्त जानकारी आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन उससे पहले मेरी आप सभी से एक विनती है कि अगर आप पहली बार Pandit Nitin Shastri चैनल पर आए हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल का निशान जरूर दबा लें, जिससे आपको आने वाले हर एपिसोड का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। तो चलिए देवी भगवती को प्रणाम करते हुए आज के एपिसोड को शुरू करते हैं। ओम हलीम बगलामुखी सर्वदुष्टानां वाचं मुखम पदम स्तंभ्य जिह्वां कीलय बुद्धिं विनाशे हलीम ओम स्वाहा। बोलिए बगलामुखी माता की जय। तो मेरे प्यारे दर्शकों, जिस शक्ति के बारे में आज मैं आपसे बात करने वाला हूं उस शक्ति का नाम है मौन, साइलेंस, चुप्पी। जी हां, मौन की शक्ति एक ऐसी शक्ति है, the power of silence is a power जो आपको इस संसार में हर जगह जीत दिलाएगी। The power of silence win all the way for you. जहां जहां पर आप जाओगे, जिस मार्ग पर आप आगे बढ़ोगे, जो मौन की शक्ति है हर मार्ग पर आपको सफलता दिलाएगी। लेकिन ये रास्ता इतना आसान भी नहीं है। अगर आप सोच रहे हैं कि मौन रहना ये तो हर कोई कर सकता है, तो बिल्कुल गलत आप सोच रहे हैं, क्योंकि मौन रहना हर किसी के लिए संभव नहीं है। एक बहुत महान फिलोसफर हुए हैं आचार्य रजनीश जी, प्रमुख नाम जिनका Osho जी। साइलेंस के ऊपर उन्होंने बहुत अच्छे विचार प्रस्तुत किए हैं। यूट्यूब पर आप सर्च करना Acharya Rajneesh ji thoughts on silence, उनसे बेहतर मौन का महत्व आज तक किसी ने नहीं बताया। हम तो आपको एक दो परसेंट बता सकते हैं, लेकिन आचार्य रजनीश जी ने मौन पर जो विचार प्रस्तुत किए हैं वो विचार आपका समग्र जीवन परिवर्तन करने के लिए काफी है। यूट्यूब पर आप सर्च करना Osho ji thoughts on silence, आपको वहां पर विचार ही विचार मिलेंगे और उन विचारों को आप ध्यान से सुनना। अब हम बात करते हैं कि मौन की शक्ति क्या है।
मौन की शक्ति यानी कि साइलेंस का सबसे पहला जो लाभ है वाक सिद्धि। मतलब अगर आप अपने मुख से कुछ निकाल रहे हैं, कुछ बोल रहे हैं, तो आपका कहा हुआ सत्य होगा अगर आपके अंदर मौन यानी कि साइलेंस की पावर है। हर कोई इंसान चाहता है कि जो चीज वो बोल रहा है, जो थॉट उसके मन में चल रहे हैं, वो बिल्कुल टारगेट पर हों, और वो आपके बिल्कुल टारगेट पर होंगे अगर मौन की शक्ति को आपने पहचान लिया। अगर इंसान को बहुत ज्यादा क्रोध आता है तो वहां पर भी जो मौन की शक्ति है वो कार्य करती है। जो औषधियां हैं वो केवल दस प्रतिशत अपना कार्य करती है। जो हमारी इनर पावर है वो हमें सब चीजों से लड़ने में हेल्प करती है। अगर आप अपने क्रोध पर नियंत्रण पाना चाहते हैं तो आप मौन की शक्ति पर अभ्यास करना शुरू करिए। If you want to close your anger, then you have to be take the power of silence. मौन रहने से हमारा जो इंद्रियां हैं उन पर हमारा प्रभाव बढ़ता है। मौन रहने से इंसान को अपनी शक्तियों के बारे में पता चलता है। हमारा मन, हमारा तन कितना मजबूत है, साइलेंस से, मौन से हमें पता चलता है। अगर एक इंसान खुद की शक्तियों को पहचानना चाहता है, अगर एक इंसान खुद के बारे में जानना चाहता है कि जन्म किस लिए हुआ है, जीवन में सफलताएं कब मिलेंगी, मौन रहना प्रारंभ करिए। धीरे धीरे आपको हर एक प्रश्न का उत्तर मिलेगा जो आप जानने के लिए प्रयत्न कर रहे हैं। मौन का इतना महत्व है कि इंसान हर एक चीज को पा सकता है जिसकी वह कभी कल्पना करता है। अगर हम अपने ज्योतिष शास्त्र की बात करें तो वहां पर भी मौन का बहुत महत्व बताया गया है। कहा गया है कि जो प्राणी कभी भी अपने शब्दों पर नियंत्रण नहीं रख पाता, जिसकी वाणी पर ही नियंत्रण नहीं है, वो अपने जीवन में कभी भी सफलताओं के मार्ग पर नहीं पहुंचता।
अपने शब्दों पर, अपनी जिह्वा पर नियंत्रण रखने से मनुष्य को पता चलता है कि वास्तविकता में उसके जो शब्द हैं उनका महत्व कितना है और कहां पर भूल हो रही है। मौन से मनुष्य का भाग्य बदलना शुरू हो जाता है।
पता नहीं किसका। पूरी तरह।
कई बार अक्सर लोग कहते हैं कि मेरा भाग्य साथ नहीं दे रहा।
कह दूंगा ना।
अगर वास्तव में आप अपना भाग्य जगाना चाहते हैं, अगर आप चमत्कार देखना चाहते हैं कि भाग्य साथ कैसे देता है, तो मौन की शक्ति पर कार्य करना शुरू कर दीजिए। मौन की जो शक्ति है वो इस पूरे ब्रह्मांड में सबसे बड़ी शक्ति हम कह सकते हैं। लोग आपकी पूजा करने लगेंगे जब मुख से आप जो निकालोगे बिल्कुल सत्य होगा। ये तभी होगा जब आप अभ्यास करेंगे। एक दिन, दो दिन, महीने, दो महीने में नहीं होगा। इस शक्ति को जागृत करने में वर्षों का समय लगता है, लेकिन मेहनत करके अगर इस शक्ति को आपने जागृत कर लिया तो मैं आज इस एपिसोड के माध्यम से आपको विश्वास दिलाता हूं, इस संसार में ऐसी कोई चीज नहीं है जो आपको परास्त कर सके, जो आपको सफलता से वंचित कर सके। The power of silence is bigger power in this world. तो मेरे प्यारे दर्शकों, मुझे विश्वास है आप सभी भक्तों को आज का यह एपिसोड बेहद पसंद आएगा। अगर आज के एपिसोड से जुड़ा हुआ आपका कोई भी प्रश्न है तो आप कमेंट बॉक्स में अपना वह प्रश्न पूछ सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। मिलेंगे अगले एपिसोड में किसी नए विषय के साथ। जय माता की।